ग्रेवी वाली सब्जी घर में सहीं तरीके से अगर बनाई जाए तो होटल और रेस्टरेंट की सब्जियां फेल है तो आज मैं घर में ही काजू मखाना करी बनाना बताऊंगे आपको एकदम पर्फेक्ट तरीके से अब सबसे पहले एक बरतन लेना है कोई भी पईयन हो आपके पास यह कोई बड़ा बरतन उसे गैस पे चढ़ा देना है और इसमें डालेंगे पानी करीबन एक लीटर और फिर गैस जला के उसको पानी गरम होने के लिए छोड़ देना है और ये मैंने ले लिया है तीन मीडियम साइज की प्याज प्याज को छील लेना है मैंने तीन प्याज रिया है दो प्याज अलग तरीके से यूज करूंगी और एक प्याज अलग तरीके स काटना भी है तो चैनल पर जो पहली बार आ रहे हैं जो चैनल पर नए हैं जिन्होंने सब्स्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब जरूर कर लिजेगा और बेल आइकन दबाना मिलकुल भी ना भूले अब इस चील चुकी है, तीनों प्यास चील लिया है मैंने, और अब इसे कट करेंगे, बीच से कट कर लिया है एक प्याじ को, और इसको भी छोटे-छोटे पीसिज में चॉप कर लेना है, ऐक प्याज को एकदम बारीग-बारीग काटना है, देखे इस तरीके से और दो प्याज मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से काटना है देखे इस तरीके से कट करके और एक बर्तन में निकाल के रख देना है इसको अलग से तो कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी अब बना रहो तो उसमें प्यास टमाटर का सबसे बड़ा रोल हो साले हैं जो आप देख सकते हो उसमें लॉंग लाइची तेज पत्ता डाल चिन्नी जीरा और मिर्च में सबसे पहले पानी में डाल दूँगी चार मिर्च लिया है मैंने सूखी वाली लाल मिर्च है और इधर मैंने लिया है काजू 200 गरम के काजू ले लिया है और उसमें आ प्याज डाल देंगे पानी में अब पानी अच्छी तरीके से जब बॉयल होने लगे तभी ये सारी चीज़े डालनी है तभी इसको चमच से थोड़ा से चला देते हैं प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक एकदम सौफ्ट न हो जाए काजू प्याज का में पेस्ट इसलिए इसको एकदम soft होने तक पकाएंगे, करीबन 3-4 मिनिट लग जाएगा, ज्यादा टाइम नहीं लगाएगा, अभी boil होने लगा है, और almost पक चुका है, गैस बंद करके इसको उतार लेना है, और इसको छान लेंगे चन्नी से, ये मैंने चन्नी ले लिया है, और इसमें ह इसको छोटे pieces में कट कर लिया है, और इसको डाल देंगे mix in genre, और ये ले लिया है, मैंने 8-10 के लिया lesson की, और 2 हरी मिर्च लिया है, इसको कट कर लेना है, ये पीश सकते हो आप या तो इसको खलबटे में कूट भी सकते हो, तो मैं पीश सही हूँ इसको, इसमें थोड़ा स पीशने के लिए इसको भी ले लेना है, और ये पानी जो रखा हुआ है, बचा हुआ है न इसमें, ये पानी को भी मैं आगे यूज करूँगे, इसको फेकना नहीं है, इसको रख लेते हैं साइड में, और अब ले लिया है मैंने mixer jar, और इसमें काजू और प्यास को जो हमन काजू करी में काजू का पेस जरूर डालना चाहिए, उससे के एकदम रिच सबजी बनती है, ग्रेवी एकदम क्रीमी बनती है, बहुत ही बढ़िया उसका टेस्ट आता है, तब ये पीशके रख लिया है, अभी लेते हैं गैस पेक पैन, और पैन गरम हो जाए तो उसमें ड भून लेना है, और उसी पैन में डाल देना है मखाना, मखाना मैंने 50 ग्रम लिया हुआ है, और इसको भी अच्छी तरीके से भून लेना है, देखे, थोड़ा सा ऐसे इस तरीके से गुमा गुमा के करना है, देखे, थोड़ा जल रहा है, लेकिन इसको एक बड़ चिक करते इस तरीके से तूटना चाहिए, ऐसे भूनना है, एकदम क्रिस्पी हो जाए, फिर उसके बाद उसको उतार लेना है, और उसी गैस पर चढ़ा देंगे कड़ाही, और कड़ाही में डाल दिया मैंने देसी गी, यह सबजी मैं देसी गी से ही बना रहे हूँ, अब इसमें डाला जीरा, एक चम्मच, और यह डाल दिया है मैंने डाल चिन्नी, एक तुकड़ा डालना है, और बड़ी इलाईची है यह, और यह दो हरी इलाईची छोटी वाली है, और यह 4-5 लोंग, और यह मैंने डाला तेजपत्ता, यह छोटा-छोटा है, इसलिए मैं दो डाल रहे है मीडियम फ्लेम पे अभी ये ले लिया है मैंने तीन मीडियम साइज का टमाटर इसको दो लिया है और इसको भी छोटे-छोटे पीसेज में चॉप कर लेना है देखें इस तरीके से सुकट करना है तीन यो टमाटर को छोटे-छोटे पीसेज में कटकर लेना है, आप चाहें तो इसको पीस भी सकते हो, लेकिन मैंने कटकिया हुआ है, और अभी तरह देखते हैं, प्याज भून चुकी है, और इसमें डाल देंगे, जो हमने अधरक लसन मिर्ची का पेस्ट बनाया हुआ था न, उसको डाल देना है, और इसको भ तरीके से मिला लेना है देखे और उसके बाद मैं डालूगी एक चम्मच के करीब धनिया पौडर अवाधा चम्मच लाल मिर्च पौडर और एक चम्मच ही हल्दी पौडर डालना है इसमें और इन सबको अच्छी तरीके से मिला लेना है तो मसाले को अच्छी तरीके बुनने के लिए इसमें हम डाल देंगे पानी, पानी मैंने एक कप के करिब डाला है, क्योंकि हम मसाला इसमें पका रहा है, जिसमें पानी जरूर डालना है, क्योंकि मसाला जलने का डर रहेगा, तो अभी इसमें डाल देना है चीनी, एक चमच मैंने चीनी डाला हुआ है, ग्रेवी व फ्लेवर एकदम लोग़े रखना है और यह मैंने ले लिया है कसूरी मेथी को हात मिले i.e. रब करके डालना है क्योंकि इसका फ्लेवर्र तभी आता है यह आता है आक रब करके डालते हो ऐसे डाल देने से उसका उत्ने अच्छे सब्लेवर नहीं आता जितना हम रब करके डालें तो आता है तभी एक बड़े चमशे करीब मैंने कसूरी मेथी डाली है और इसको भी डालके अच्छी तरीके से मिला लेना है अभी हमने काजू वाला पेश डाला है इसलिए इसमें चिपकने कडर रहेगा तो इसको मीडियम या लो फ्लेम पे इसको पकाना है तभी तीन से चार में तक इसको अच्छी तरीके से पका लेना है और अब इसमें डालेंगे जो काजू हमने भूनके रखा हुआ था वो डाल देना है पहले काजू डालना है काजू डालके करीबन दो से तीन मर्दक इसको पका लेना है ताकि काजू एकदम स पका लेना है चला के और अभी बॉयल होने लगा है अभी इसमें डाल देना है जो हमने मखाना भून के रखा हुआ था ना वो डालना है ध्यान रहे मखाना लास्ट में डालना है और काजू को पहले डालना है पहले डालके करीबन एक से दो मिनट तक उसको पका लेना है क्रीम है तो बी ढाल जाकते हो, अभी क्रीम डालके इसको फ्रिश फरीधनिया कि इसको ढाल और धनिया डालके इसको इस तरीके से मिलाके और गैस को पर में और पदेना चाहिए क्योंकि ग्रेवी पकाने में धोड़ा टाइम लगता है और पकाते टाइम इसीच का ध्यान दे कि आप उसको मीडियम और लो फ्लेम पे पकाए ज्यादा जल्द बाद जी न करें तो आपकी सब्जी बहुत ही बढ़िया बनेगी देखिए इस तरीके से अब मैं इसको सर्व करके आपको दिखाती हूँ देखिए कितनी बढ़िया ग्रेवी बनी हुई है न तो तैयार है मारी काजू मखाना करी तो आप इस तरीके से बहुत ही बढ़िया रेस्टरेंट और होटल वाली सबजी घर में ही बना सकते हो तो फ्रेंस कैसी लगी ये काजू मखाना कर हम कि बवाए तý बना सकत compr हो आतरी बना सकते हो आपको काज